एका दशी बृत का सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन बृत करो उसके एक दिन पहले भक्ती का संचार इस धरदय में कर लीजिए। जेसे एकादशी का बरत कर रहे हो तो दस्मी के दिन शाम का समय जब आगे रात्री जब होने लगे शाम का समय आगे और रात्री का आप जब भोजन गरण करो तो उस भोजन में कोई एसा पदार्थ ग्रण मत करिए जिस पदार्थ के कारण आकी एकादशी जिगड़ एकादशी का दूसरा नियम बहुत ध्यान से सुनियगा जिस दिन आपकी एकादशी का भृत हो उस दिन प्रयास करिएगा कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की कोई पत्ती तूटे जो चोथे नंबर का जो उपाय बताया है उपवास करने का जो नियम बताया है उसमें वर्णन किया एकाद अशी के दिन अगर आपका व्रत है तो आप भूल वश्री डबे में रखी हुई रोटी गाय को ना देते हुए कुछ थोड़ा सा फल फलहार कोई केला कोई सेब जो आ पर आप अपने हाथों से आपका ब्रत है तो आप फलार आप कर रहे हो तो फलहार का ही तान कोई माता कोई पाच्वा वर्णन किया चतुर्त भावों में बन सके जितना एकादशी के दिन भगवान का ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाब करते या अपने गुरु मंत् समर्ण करें जाए जो मंत्रा आपके हरदाय में समाहित हो श्री शिवाये नमस्तुभ्यम ओम नमस्षिवाये राम कृष्ण शिवाये जो मन पड़े उसका भजन करें पर दिल से कर जितनी देर करते वने उत्ता दें माला पकड़ने की विजरुवत नहीं कि माला पकड़के गटकी जिब्या से जपलोनी जी जी वो ही उत्ता में पूरा हो जाए वही बहुत है मारा पाच्वनी हम कहा जिस दिन आपका ब्रत रहे किसी निंदक से बात ना निंदक जानते हो भाई-दूज के दिन दिवाली की जो भाई-दूज होती है नो धोली दिवाली की जो बनाते हैं और पास में चुगल खोर भी बना और चुगल खोर के उपर भाटा दर अब तुमारे उदर रखे किन गखे हमें नहीं मालूम रहे हो जेते आस्था पर सुन रहे हो पर हमारे दर तो एक सा रहता है गोवर का भाई बना है और उसकी पूजन करें उसके पास में पर भी दी तो तुरन्त सूरी नरायन भगवान का दर्शन करें और तीन बार उनका δर्शन करकर नेत्र बन्त करें तब जाकर वो निंदा जो अंदर कई है अंदर पवीतल प्रदान करेगी तब जाकर एकादसी का बड़त लगेगा पहले तो प्रयास करो अगर जो निंदा करने आता है ना तुसको उस दिन एकादसी वाले दिन दर्वाजे पे लिग दो कि चुगल चोड़ फिर कहा जीव की हत्या ना करे अगला निया में अपने द्वारा जीव की ह करने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें